हेलो दोस्तों, मैं आपके फ्रेंड सुरेंद्र कौर, स्वागत है आपका हमारे चैनल Fhine Occullt Science में। दोस्तों, हम लोग जब भी ऑफिस के लिए प्लॉट लेते हैं, आप चाहे ऑफिस के लिए प्लॉट लेते हैं दोस्तों, ठीक है, या आप घर के लिए प्लॉट लेते हैं, या आप जब भी घर के लिए देखने के लिए जाते हैं, तो दोस्तों ऐसा तो नहीं है कि आप आपने एक ही जगह पर चीज़ को देखा और आप उस पर स्टक हो गए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, जब भी आप ऑफिस के लिए जगह देख रहे हैं या फिर घर के लिए जगह देख रहे हैं या फ्लैट ही देख रहे हैं, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने चार्ट में अष्टक वर्ग को खोलिए। अष्टक वर्ग को खोलने के बाद आप ये देखिए, आप जिस भी सिटी में रहते हैं, आप जिस भी सिटी में रहते हैं उस सिटी में कहाँ पर जाएं, साउथ में जाएं, नॉर्थ में जाएं, ईस्ट में जाएं, वेस्ट में जाएं, कि आपके लिए वहाँ पर जाकर रहना बढ़िया हो या वहाँ पर जाकर काम करना बढ़िया हो। सबसे पहले आपने ये देखना है दोस्तों। ये देखने के बाद दूसरी बार जो हमारी बारी आती है, सबसे पहले तो आपके लिए कहाँ पर जाकर काम करना बेहतर रहेगा, कहाँ से आपके पास काम आएगा या घर कहाँ पर ले कि आपके लिए बेहतर रहेगा वो। और सबसे पहले आपने अपनी सिटी को देखना है, जिस भी सिटी में आप रहते हैं उस सिटी से नॉर्थ जाएं, साउथ जाएं, ईस्ट जाएं, वेस्ट जाएं, वहाँ पर आपके लिए घर लेना बेहतर रहेगा, साथ ही साथ ऑफिस भी लेना बेहतर रहेगा। अगर आप कोई घर बैठकर ही काम करते हैं तो आपने वहीं पर ही घर बनाना है जहाँ पर आपके लिए वो चीज़ बेहतर हो। उसके बाद बात आती है दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये चीज़ की बात आती है। दूसरे नंबर पर जो आपकी बात आती है वो आती है आपकी एंट्री की बात, ठीक है दोस्तों, वो आती है आपकी एंट्री की बात। उसके बाद आपने चुनाव करना है कि घर की एंट्री कहाँ पर रखी जाए। सबसे पहली बात कि किस सिटी में लिया जाए, वो सबसे पहला ऑप्शन है हमारा। दूसरा, घर की एंट्री, घर की एंट्री कहाँ पर रखी जाए। घर की एंट्री इस सिचुएशन में हमारी बहुत मेन मानी जाती है दोस्तों। अगर हम लोग इस एंट्री के हिसाब से और इस हिसाब से हम लोग काम करते हैं तो हमारे लिए ये बहुत बढ़िया रहता है। बाकी कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है, अब घर भी आप ले चुके हैं और एंट्री भी आपको मिल चुकी है, तो उस सिचुएशन में उसके बाद हमने क्या करना है वो आपकी आगे जाकर कोर्स में जाने वाली टेक्निक हो जाती है। ये दोस्तों हमारा Astrovastu के कोर्स के अंदर ये सारी चीज़ें बताई जाती है कि किस तरीके से आपने इसको बैलेंस करना है कि ये चीज़ें भी हो गई हैं। और दोस्तों इसी तरीके से कई बार हमारा बेडरूम भी गलत जगह पर होता है, जिस वजह से हमें दिक्कत आ रही होती है दोस्तों। अब आपने ऑफिस भी ले लिया, एंट्री भी अच्छा ले लिया, लेकिन फिर भी दिक्कत आ रही है, तो ये देखना है जो आपकी कुर्सी रखी हुई है ऑफिस में बैठकर या घर में बैठकर आप जहाँ काम करते हैं, वो चेयर कहीं गलत जगह पर प्लेस तो नहीं है। अगर वो चेयर गलत जगह पर प्लेस है तो उस वजह से भी आपके काम धंधे में दिक्कत आ सकती है।
साथ ही साथ लोकर की प्लेसमेंट, कई बार अगर आप घर में भी काम कर रहे हैं तो आपने अपने घर में लोकर की प्लेसमेंट गलत रखी हुई होगी, जिस वजह से दिक्कत आ सकती है। बाकी ये सारा हम लोगों का यूज़ होता है आपके चार्ट के ऊपर। कोई भी व्यक्ति जब हमारे पास आता है, एग्जाम्पल के लिए तीन नंबर के लगन का व्यक्ति दोस्तों हमारे पास आया है, तो दोस्तों ये व्यक्ति हमारे पास आकर बात कर रहा है, पेमेंट रिकवरी की दिक्कत आ रही है, तो छठा घर दोस्तों हम लोग पकड़ते हैं और साथ ही साथ इनकम गेन की दिक्कत आ गई उसी से। तो इन दोनों का जो लोड है ना वो है आपका मंगल। इसका मतलब इसके घर में जो किचन बनी हुई है या कोई रेड कलर या इसके घर में टूल किट गलत जगह पर रखी हुई है, जिस वजह से इसको दिक्कत आ रही है इसकी पेमेंट रिकवरी में। बस उसको उठाकर कहाँ रखना है वो हम लोग क्लासेस में अपना जानते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जिसकी वजह से सामने वाले को दिक्कत आती है। इसी वजह से दोस्तों जब हम लोग Astrovastu करवाते हैं, जो हमारी Astrovastu की क्लास होती है, उसके अंदर हम लोग हिट थ्योरी ऐड करते हैं। ठीक है दोस्तों, साथ ही साथ हम लोग लाल किताब का वास्तु ऐड करते हैं। लाल किताब का जो आपका वास्तु होता है वो काल पुरुष की कुंडली से शुरू नहीं करते हैं हम लोग, जो हम शुरू करते हैं आपके बर्थ चार्ट से ही शुरू करते हैं, चाहे जो मर्जी नंबर का लगन हो। ठीक है, लेकिन क्या चीज कॉमन रखी जाती है वो आगे के चैप्टर हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों हम लोग अष्टक वर्ग के द्वारा भी वास्तु करते हैं। साथ ही साथ क्या होता है, हमारी जब भी कोई महादशा शुरू होती है दोस्तों, कई बार व्यक्ति कई टाइम से एक ही चीज की दिक्कत की बात कर रहा होता है हमारे आगे आकर, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, महादशा को लगन बनाने के बाद अंतरदशा उससे कौन से घर में चली गई है, साथ ही साथ अगर अंतरदशा दिक्कत में आ रही है, जो भी उसका लोड है, जो भी अंतरदशा चल रही है वो दिक्कत में है, तो वो जो घर लेकर बैठा है उन घरों की व्यक्ति दिक्कत की बात कर रहा होता है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों Astrovastu में हमारी कई सारे टॉपिक कवर होते हैं, अकेला एक टॉपिक कवर नहीं होता है, जिसकी वजह से आप किसी का भी आगे चलकर अच्छा काम कर सकते हैं। और आपको ये भी बताया जाता है किसको काम एक बार में लगेगा और किसको काम दो बार में लगेगा दोस्तों, कि किसको रिजल्ट जल्दी आएगा और किसको रिजल्ट देर में आएगा। दोस्तों ये सारी चीज़ें हमारी Astrovastu में कवर होती हैं। ये कोर्स हम लोगों का आज से स्टार्ट होना था, लेकिन आज से स्टार्ट नहीं हो पाया किसी रीज़न की वजह से, क्योंकि पंद्रह अगस्त था, तो इस वजह से ये कोर्स कल पर टल गया है हम लोगों का। अगर आप लोगों में से कोई इंटरेस्टेड है और कोर्स ज्वाइन करना चाहता है तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.